नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल पे आप सबका एक और वीडियो के साथ स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग शीर्षक में देख पा रहे हैं, टाइटल में देख पा रहे हैं, ये जो वीडियो है ये है ringworm या फिर दांत खाज खुजली के बारे में। मैं ये चैलेंज करता हूं कि ये जो वीडियो है इससे ज़्यादा कंप्लीट मटेरियल आपने पूरी की पूरी यूट्यूब के ऊपर ringworm पे नहीं देखा होगा, इंक्लूडिंग द ट्रीटमेंट. तो इसके बारे में अच्छे से जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो दोस्तों, जैसा कि आज हम बात करने वाले हैं ringworm के बारे में, तो what is ringworm? Ringworm मतलब ये एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन होता है। अब हम आगे चलते हैं, तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन को समझेंगे कि definition of ringworm. Ringworm also known as the dermatophytosis, dermatophyte infection और tinea. इसको हम कई नाम से जानते हैं। इसको tinea के नाम से सबसे ज्यादा बुक्स के अंदर देखा जाता है, tinea infection या फिर फंगल इन्फेक्शन, या आम आम बोलचाल की भाषा में इसको हम फंगल इन्फेक्शन बोलते हैं। और ज्यादा टेक्निकल टर्म में जाएंगे तो ये डर्मेटोफाइटोसिस या डर्मेटोफाइट इन्फेक्शन है, ठीक है ना। ये एक मिसलीडिंग नाम जो इसका ringworm है, ये बहुत मिसलीडिंग नाम है। इसके होने का भी कारण ये है कि the lesion caused by this infection resembles a worm in the shape of ring, तो इसलिए इसको ringworm बोलते हैं। अदरवाइज ये वॉर्म से कोई इसका लेना देना नहीं है। ये डर्मेटोफाइटोसिस या ये फंगल इन्फेक्शन है और इसका ringworm इसलिए नाम दिया गया क्योंकि जनरली अपन को फंगल इन्फेक्शन में रिंग बनती है, बॉडी के ऊपर जहां पे भी फंगल इन्फेक्शन होता है वहां रिंग बनती है। तो वो रिंग शेप जो इसका रिजेम्बलेंस है वो वॉर्म से, उसको वॉर्म से रिजेम्बलेंस होने के वजह से इसका नाम ringworm दिया गया। अदरवाइज इसको फंगल इन्फेक्शन कहते हैं आम बोलचाल की भाषा में। अब इसकी इटियोलॉजी क्या होगी, इसका कॉजेशन क्या होगा? तो ringworm is a contagious fungal infection caused by common mould. Mould मतलब काई, काई मतलब फंगस। माउल्ड लग जाती है, तालाब के अंदर पानी भरा रहता है तो हरी हरी काई दिखती है। और बरसात जब होती है तो हम लोगों के कपड़े पीछे टंगे रहते हैं, कई बार कोई हमने कपड़ा टांग के भूल गए दरवाजे के पीछे खूंटी पे, तो अपन हम उसके अंदर हम black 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 fungus देखते हैं। तो वो what is that? That is the mould. जो ब्रेड हमारी सड़ती है तो ब्रेड के ऊपर क्या होता है, हमको फंगस दिख जाती है, ग्रीन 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 ग्रीन। तो that is what is known as the mould, and mould is a fungus. And what is ringworm? Ringworm is a type of fungal infection. अब फंगस क्या होती है, ये फंग, फंग, ये फंगल इन्फेक्शन क्या होता है, फंगस क्या होती है? फंगस एक पैरासाइट होता है that lives on the cell in the outer layer of your skin. हमारे स्किन के आउटर लेयर के अंदर ये फंगस जो है इन्फेक्शन के साथ इसका वास होने लगता है, इसका मतलब वहां पे रहने लगती है और ये फिर ringworm को जन्म देती है। It can spread by the following ways. अब इसके क्या ringworm कंटेजियस होता है, तो जवाब है बिल्कुल जी कंटेजी कंटेजियस होता है। अगर आपके घर के किसी मेंबर को ringworm है तो इस बात के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो दूसरों को भी हो सकता है। और इसका रूट क्या होता है, direct skin to skin contact से ये फैल सकता है विथ एन इन्फेक्टेड पर्सन, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं, अब classification of the tinea infection या ringworm. अब ये तो आप ये वीडियो पॉज करके पढ़ लीजिएगा, इसको ज़्यादा अच्छे से समझाने के लिए मैंने आगे बहुत सारी स्लाइड्स रखी हैं। तो जो tinea infection या फंगल इन्फेक्शन या ringworm होता है, इसका जो क्लासिफिकेशन होता है that depends on the area which is affected by the fungal infection. तो ये एरिया के हिसाब से इसका क्लासिफिकेशन होता है। जैसे कि यहाँ पे ये लिखा टीनिया कैपाइटिस, मतलब जब ये स्कैल्प में होता है तो इसको कहते हैं टीनिया कैपाइटिस। टीनिया बारबेई है ना, जब दाढ़ी में बियर्ड में होता है तो उसको टीनिया बारबेई बोलते हैं एंड सो ऑन। तो उसको हम आगे की स्लाइड्स में बहुत अच्छे से समझने की समझने की कोशिश करेंगे। अब आप ये देख लीजिए, ये जो एक ग्राफ है, एक छोटा सा एक ये जो डायग्राम है, इससे अपन समझ सकते हैं। एक होता है टीनिया फेसियाई। मैंने क्या बताया कि जिस एरिया में ये फंगल इन्फेक्शन ringworm होगा इसका नाम उस तरह से होगा। तो ये चेहरे पे जब होता है तो इसको बोलते हैं टीनिया फेसियाई। ये टीनिया कैपाइटिस तब कहलाता है जब ये स्कैल्प के ऊपर होगा। दाढ़ी के ऊपर जब ये होगा तो इसको हम कहेंगे टीनिया बारबेई। जब ये हमारे हैंड, मतलब हमारे हैंड पे होगा तो इसका नाम होगा टीनिया मैनम। जब ये हमारे ट्रंक पे होगा, ट्रंक मतलब हमारी गर्दन से लेके हमारा ग्रॉइन के वेस्ट के ऊपर तक जब ये यहाँ पे होगा, आगे या पीछे कहीं पे भी बॉडी के ऊपर, हमारे बॉडी के ऊपर, तो इसको कहेंगे टीनिया कॉर्पोरिस। जब ये हमारे प्राइवेट पार्ट्स में या तो फ्रंट में एंटीरियर या पोस्टीरियर पार्ट में जब प्राइवेट पार्ट्स पे होगा तो इसको कहेंगे टीनिया क्रूरिस। जब ये हमारे नाखूनों में होगा तो इसका नाम है टीनिया अनग्विनिम। टीनिया अनग्विनिम थोड़ा सा अजीब सा नाम है। और ये जो होता है जब ये हमारे फेलिंजेस के बीच में हमारे पंजा, पैर के पंजे को अफेक्ट करेगा तब इसको हम कहते हैं टीनिया पेडिस। अब अपन आगे इस स्लाइड के अंदर देखते हैं। अब सबसे पहले एक चीज समझने की कोशिश करिए कि भले से ये कहीं पे भी पाया जा रहा है, उसकी लोकेलिटी के हिसाब से इसका कुछ भी नाम है, पर इसके जो पैथोलॉजिकल सिम्टम्स वो जब रहते हैं वो सब सेम रहते हैं, ठीक है ना। तो it can range from a very mere छोटा सा स्पॉट जो कि आप यहाँ पे पहली पिक्चर में देख रहे हैं जहाँ पे मैं माउस को घुमा रहा हूँ, वहाँ से आप लेके मतलब एक छोटू सा स्पॉट, एक बहुत ही छोटी सी एरिया में एक छोटी सी रिंग से लेके ये बहुत ही वाइड स्प्रेड एरिया में ये शरीर में कहीं पे भी पाया जा सकता है। जैसे कि इस वाले आप स्लाइड में देख पा रहे हैं सेकंड डायग्राम में कि ये जो है अंडर आर्म्स पे है, फिर यहाँ पे ये in the form of tinea corporis abdomen के ऊपर है, ये उसी एब्डोमेन के अंदर और एक्सटेंडेड है, ये जेनाइटल एरिया के आसपास है in the form of tinea cruris, और ये टीनिया क्रूरिस के फॉर्म में ये हिप्स के ऊपर है। तो it can be from a very small ring to the very large rings in the which are spread over the very wide area of the body. अब अपन यहाँ पे पढ़ लेते हैं कि अब जैसा कि आपको पहली जो स्लाइडों के अंदर जो था वही चीज यहाँ पर है क्लिनिकल क्लासिफिकेशन की ये टीनिया कैपाइटिस, टीनिया कैपाइटिस मतलब ringworm infection of the head, scalp, eyebrow and eyelashes. Tinea facialis मतलब फेसियालिस से ये fungal infection of ringworm of face. Tinea corporis मतलब ringworm of the body. Tinea cruris मतलब ringworm ऑफ द ग्रॉइन, इसको जोक ईच भी बोलते हैं, G O C K I T C H इसका निकनेम है, ठीक है ना। ये बहुत कॉमन फॉर्म है फंगल इन्फेक्शन का, one of the most common form जो हम अपनी प्रैक्टिस में देखते हैं, that is the tinea cruris, कि जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं पेशेंट को वहां पे फंगल इन्फेक्शन और रिंगवॉर्म्स बनते हैं और ड्यू टू that बहुत ज्यादा इरिटेशन और स्किन होती है। ये जो नेल्स के ऊपर होता है जब, तो इसको बोलते हैं टीनिया यूंगिनिम। इसके बाद टीनिया बार्बी जब ये दाढ़ी के ऊपर हो या बियर्ड के ऊपर हो, टीनिया मैनम जब ये हैंड के ऊपर हो, हैंड पे, ये सब हम डिटेल में इनके सबके एग्जाम्पल्स आगे आने वाली स्लाइड में देखेंगे। और टीनिया पेडिस जब ये फुट के ऊपर हो, और इसका जो निकनेम रखा गया है वो है athlete's foot, athlete's foot. Okay, अगली स्लाइड पे चलते हैं। ये वही क्लासिफिकेशन है एक बार और, ये अलग-अलग एंगल से लोगों को, अलग-अलग लोगों को समझ में आता है, तो that is why मैं कोशिश करता हूँ कि कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट कोई भी बीमारी का होता है उस पॉइंट की मैं ज़्यादा से ज़्यादा स्लाइड्स रख सकूं, जिससे कि अलग-अलग लोगों को अलग-अलग एस्पेक्ट में ये बात समझ आए। तो टीनिया कैपाइटिस मतलब स्कैल्प और हेयर के ऊपर रिंग वॉर्म को हम बोलते हैं। टीनिया बार्बेरी मतलब, अ, टीनिया बार्बेई मतलब जब बियर्ड दाढ़ी के ऊपर हो, कॉर्पोरिस जब इसको बोलते हैं जब ये ट्रंक पे हो, टीनिया क्रूरिस जब ये ग्रॉइन और इंग्वाइनल रीजन पे हो, टीनिया मैनम मतलब हैंड के ऊपर हो, और टीनिया अनग्विनिम जब ये नेल के ऊपर हो, टीनिया पेडिस जब ये फुट के ऊपर हो, है ना। तो ये उसी का ये तीसरा प्रारूप है जिससे आप लोगों को ज्यादा अच्छे से समझ में आ जाए। आप इसको वीडियो को पॉज करके अच्छे से स्लाइड को देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं। ये देखिए, ये जो है, ये जितने भी मैंने टाइप बताया आपको टीनिया इन्फेक्शन के लगभग सात टाइप, ये उन सबके ये रिप्रेजेंटेशन है। ये एक ही पिक्चर के अंदर मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये कैसा क्या है। जैसे कि टीनिया पेडिस, आपने देखा होगा कि लोगों को उंगलियों के बीच में हो जाता है, पैर की उंगलियों के बीच में, खासकर जो मेट्स वगैरह होती हैं जो कि पानी के संपर्क में जिनके पैर गीले रहते हैं तो उनको होता है। टीनिया कॉर्पोरिस मतलब ये बॉडी के ऊपर होता है, टीनिया कैपाइटिस मतलब ये हेड के ऊपर देख पा रहे हैं, है ना। टीनिया बार्बेई मतलब ये दाढ़ी के ऊपर, और ये जो है नाखून के ऊपर। ओके, अब आगे चलते हैं, ये सब अपन डिटेल में पढ़ेंगे। अब अपन फर्स्ट वाले के ऊपर आते हैं, जो फर्स्ट अपना वेरिएंट है टीनिया कॉर्पोरिस या प्लेन रिंग वॉर्म। इसके अंदर जो रिंग वॉर्म को पहचानने का जो तरीका है वो ये है कि रिंग वॉर्म एक छोटे से स्पॉट से चालू होता है और ये छोटे से स्पॉट से चालू होने के बाद ये स्प्रेड होता जाता है, ये फैलता जाता है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, एन्युलर मतलब ये गोल पाया जाएगा। टीनिया कॉर्पोरिस जनरली ये गोल होते हैं ये सर, है ना। और इसके साथ साथ यहाँ पे सेंट्रल क्लियरिंग होती है, मतलब जो सेंटर का एरिया होता है रिंगवॉर्म का वो एब्सोल्युटली क्लियर होता है, जनरली उसमें ईचिंग भी नहीं होती। और जो मार्जिन्स होती है ना, ये शार्पली मार्जिनेटेड और रेस्ड एजेस होंगी। इसकी जो मार्जिन के ऊपर ये खुरदुड़ा होगा, मार्जिन के ऊपर इसकी जो एजेस होंगी वो उठी हुई होंगी। और ये इसी पैटर्न के अंदर ये आगे जाके ये फैलता जाता है, ये फैलता जाएगा, फैलता जाएगा, फैलता जाएगा, फैलता जाएगा और बड़ा होता जाएगा। ओके, यहाँ पे जो चार वेरिएंट हमको कॉमनली टीनिया कॉर्पोरिस के जो देखने में आते हैं, यहाँ पे वो वेरिएंट है, मतलब जो फंगल इन्फेक्शन है वो कई बार अलग-अलग लुक में दिखता है, उसका जो लुक एंड अपीयरेंस अलग-अलग होता है। तो उसके अगर आप ज्यादातर रूपों को आज अगर समझ लेंगे तो आपको प्रैक्टिस के अंदर आइडेंटिफाई करने में उसमें तकलीफ नहीं होगी। एक तो ये जो अपन ने एग्जाम्पल लिया कि जो क्लासिकल एग्जाम्पल होता है जिसके अंदर रेज्ड मार्जिन होती है, मार्जिन के ऊपर स्केल्स, मतलब जब पेशेंट खुजाता है तो मार्जिन उसकी फैलती जाती है ओवर द पीरियड और वहाँ से स्केल्स निकलती हैं और सेंटर का एरिया बिल्कुल क्लियर होता है। तो ये क्लासिकल एग्जाम्पल हो गया टीनिया कॉर्पोरिस का। जो दूसरा एग्जाम्पल है इरिथमा मार्जिन, मतलब यहाँ पे कुछ रेज्ड नहीं होगा, ये लाल मार्जिन होगी, सेंटर भी रेड होगा और मार्जिन भी एकदम इरिथमेटस मतलब रेड कलर की होंगी। जो तीसरा एग्जाम्पल है इरिथमा मल्टीफॉर्म, मल्टीफॉर्म मतलब आपको कई छोटे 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 पैचेस इसमें एकदम अगल बगल दिखेंगे, है ना। और ये जो चौथा है टीनिया वेसिकोलर, इसके बारे में मैं अलग से कुछ स्लाइड्स रखा हूं क्योंकि ये समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम जनरली ये अपनी प्रैक्टिस में इसको देखते हैं पर डॉक्टर्स देखने के बाद भी इसको कई बार पहचान नहीं पाते, बस वो इतना आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि this may be the fungal infection. तो इसको हम डिटेल में आगे समझते हैं। So here are the four example of tinea corporis. Okay, sorry, अब अपन आगे चलते हैं कि these are the tinea versicolor, the very common and asymptomatic form of tinea corporis. यहाँ पे भी मैंने आपको टीनिया वेसिकोलर बताया था और यहाँ पे मैं क्या कह रहा था कि इसको मैं अलग से आपको समझाऊँगा, तो ये वही है। टीनिया वेसिकोलर ना लाल होता है ना उसकी मार्जिन रेज्ड होती है। जैसा कि स्लाइड में देख पा रहे हैं इसके अंदर ये वाइट वाइट कलर के पैचेस दिखेंगे आपको, और ये आप लोग अपने पेशेंट में जनरली देखते हैं। कई पेशेंट आपको इस रीजन में चेस्ट पे बताएंगे, पेशेंट आपको बैक पे बताएंगे, अपर आर्म पे बताएंगे। कई बार पेशेंट बताता है कि सर ये वाइट वाइट हो रहा है। तो ये टीनिया कॉर्पोरिस का एक बहुत कॉमनली पाया जाने वाला वेरिएंट है जो कि उसके क्लासिकल वेरिएंट से एकदम अपोजिट है। क्लासिकल वेरिएंट में रिंग बनती है और खुजली चलती है, रिंग जो है बॉर्डर उसकी रेड होती है, रेज्ड होती है और ये फैलती जाती है खुजाने पे। पर टीनिया वेसिकोलर में शायद कभी ईचिंग भी नहीं होती है। ये सिर्फ जस्ट असिम्टोमेटिक वाइट कलर के पैचेस के रूप में हमको दिखता है। तो इसको अलग से समझाना इसलिए जरूरी था कि आप लोगों को पता हो कि ये एक टीनिया कार्पोरिस का ही एक सब टाइप है जिसको हम कहते हैं टीनिया वेसिकोलर। और ये हमको ध्यान रखना है कि इसका भी इलाज फंगल इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट से ही ये जाता है। अब देखिए दूसरा टाइप जो है ये टीनिया कैपाइसाइट कैपाइटिस के कम कुछ मैं क्लासिकल एग्जांपल दे रहा हूँ। जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि इनके स्कैल्प के ऊपर ये फंगल इन्फेक्शन हो रहा है और यहाँ से इनके जो बाल हैं वो उड़ने चालू हो गए हैं, या फिर बाल में भी बाल झड़ भी सकते हैं, नहीं भी झड़ सकते हैं, बट ये फंगल इन्फेक्शन है तो इसके साइन एंड सिम्टम से आपको साफ-साफ पता चलेगा कि ये टीनिया कैपाइटिस है, मतलब फंगल इन्फेक्शन या रिंगवॉर्म ऑफ हेड। दोस्तों यहाँ तीसरे एग्जाम्पल में यहाँ पे एग्जाम्पल ले रहा हूँ टीनिया क्रूरिस का, है ना। टीनिया क्रूरिस के अंदर मतलब क्या बताया था हमने, टीनिया क्रूरिस मतलब हमारे प्राइवेट पार्ट्स के ऊपर एंटीरियर और पोस्टीरियर एरिया में जब fungal infection in the form of ring worm होता है तो हम उसको कहते हैं टीनिया क्रूरिस। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्क्रोटम के अंदर ये बड़े बड़े रिंग बने हुए हैं। यहाँ पे कई बार पेशेंट को इस, ये स्क्रोटल एरिया के जो रिंग्स होते हैं वो इतने बड़े बनते हैं कि वो पूरी बॉडी के मिड पार्ट को भी कवर कर लेते हैं, even though the diagnosis will be the tinea cruris only. यहाँ पे आप ये देख रहे हैं ग्रोइन रीजन के ऊपर, इंग्वाइनल रीजन में, यहाँ पे आप ये देख रहे हैं हिप का एग्जाम्पल है। ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है क्लासिकल फंगल इन्फेक्शन का कि देखिए कितने बड़े एरिया में ये फैला है टीनिया क्रूरिस। और ये जो है this is yet another example of tinea cruris of hip. दोस्तों ये चौथा एग्जाम्पल है टीनिया पेडिस का। टीनिया पेडिस या फिर इसको कहते हैं एथलीट्स फुट। इसका कारण नहीं पता, इसके पीछे की स्टोरी हम नहीं जानते, बट फंगल इन्फेक्शन जब पैर मतलब पंजे के ऊपर होता है तो इसको कहते हैं टीनिया पेडिस। और इसका सबसे कॉमन टाइप ये होता है जो कि मेड्स वगैरह होती हैं, वो घर की महिलाएं जो कि जनरली किचन में और वॉश प्लेस पे काम करती हैं, जिनके पैर हमेशा गीले रहते हैं, तो इन that case उनको फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल है, जैसे उंगलियों के फेलिंजेस के बीच में, ये सोल के ऊपर, ये फिर से फेलिंजेस के बीच में, तो इसको कहते हैं, ये एक एग्जाम्पल है टीनिया पेडिस का, जिससे कि आप लोग इसको अच्छे से समझ पाए।
दोस्तों अगला एग्जांपल जो फिफ्थ नंबर का इसका सब टाइप है वो है टीनिया बारबेई। मतलब टीनिया बारबेई मतलब दाढ़ी, मतलब जो बियर्ड होता है, बियर्ड के एरिया में जब ringworm होता है तो that is what is known as the tinea barbae. तो ये देखिए आप, ये एग्जांपल है, ये एग्जांपल है, ये एग्जांपल है, ये एग्जांपल है। आगे चलेंगे तो यहाँ पे हम एग्जांपल ले रहे हैं आप टीनिया अनगुइयम का, अनगुइयम, इनगुइयम, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन इज क्वाइट डिफिकल्ट। ये जो है फंगल इन्फेक्शन ऑफ नेल्स है। जब नाखून के अंदर फंगल इन्फेक्शन, टीनिया इन्फेक्शन या ringworm का इन्फेक्शन होता है तो उसको हम कहते हैं टीनिया अनगुइयम, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं कि ये नाखूनों में फंगल इन्फेक्शन हुआ है, नाखून वाइट पड़ने लग जाते हैं, कई बार इनका शेप चेंज हो जाता है, कई बार ये ब्रिटल हो जाते हैं। अगर आपने इनग्रोइंग टो नेल की समस्या देखी हो और जो बीच से नाखून कई लोगों के फटे हुए निकलते हैं, ब्रिटल नेल्स, तो उसके पीछे मोस्ट ऑफ द केसेस जो कारण होता है वो ये फंगल इन्फेक्शन ही। देखिए उसी तरह से हाथ के पंजों का ये जो टाइप ऑफ फंगल इन्फेक्शन है, तो ये देखिए तीनों के अंदर फर्क है कि ये जो हल्का सा येलो येलो है ये हमारा टीनिया इन्फेक्शन है क्लासिकल, और ईस्ट फंगल इन्फेक्शन के अंदर ये थोड़ा सा डार्क कलर लिए हुए होता है, और माउल्ड इन्फेक्शन कुछ इस प्रकार का दिखता है। तो ये छठा एग्जाम्पल हमने लिया, एग्जाम्पल ऑफ टीनिया यूंगिनियम का। अब हम आगे, आगे जाएंगे एग्जाम्पल ऑफ टीनिया मैनम। देखिए रेयर केसेस के अंदर हाथ पे भी फंगल इन्फेक्शन होता है ऑन the hand. तो ये उसके तीन एग्जाम्पल हैं। एक तो ये है, इस तरह से ये होता है, इस तरह से होता है और ये इस तरह से होता है। सिम्टम्स सबके प्राय प्राय सेम ही होते हैं। क्या सिम्टम होते हैं? Fungal infection is one of the most annoying itching type of eruption, eruption. देखिए कोई भी स्किन इरप्शन कभी भी उतनी ईचिंग नहीं करेगा जितनी ईचिंग एक फंगल इन्फेक्शन करेगा। फंगल इन्फेक्शन की ईचिंग जो होती है सबसे ज्यादा मैडनिंग ईचिंग होती है। मैडनिंग मतलब पागलपन की हद तक ईचिंग होती है कि आदमी ब्लीडिंग भी कर लेता है, ब्लीड तक कर लेता है, तब भी वो ईचिंग बंद नहीं होती। तो this is the primary symptom apart from the morphological appearance of the ringworm on the skin. उसके अंदर सब्जेक्टिव सिम्टम क्या होगा? Itching, intense itching. But tinea versicolor जैसा इन्फेक्शन जो होगा, जो मैंने आपको बताया टीनिया कॉर्पोरिस का जो टाइप है, जो व्हाइट व्हाइट पैचेस बनते हैं, that are almost always not associated with itching. मतलब टीनिया वेसिकोलर के अंदर ईचिंग नहीं होती। उसके अलावा सारे फंगल इन्फेक्शन जो है that are associated with the intense and severe itching.
अब ट्रीटमेंट पे आते हैं कि ट्रीटमेंट ऑफ ringworm. देखो, as far as the allopathy is concern there is no treatment at all. They prescribe you some sort of ointment, some sort, some sort of ointment, uh, which are having the steroid in it associated with some sort, some sort of antibiotic. पर होता क्या है कि आपने उनको लिया, या फिर ये कई केसेस के अंदर एंटीबायोटिक मेडिसिन भी आपको ओरली खाने को देते हैं, पर आप वो खाते हो, फंगल इन्फेक्शन सही हो जाता है, फिर एक दिन आता है आप सोचते हो कि मैं सही हो गया, और आप वो मेडिसिन जैसे ही रोकते हो तो इट रिटर्न्स अगेन। और यही होता है। मैंने अपने कैरियर के अंदर चार साल, पांच साल, छह साल और कुछ केसेस तो ऐसे देखे कि they are suffering from this fungal infection since last ten years. और होता यही है, उसने कुछ महीने इलाज कराया, छह महीने अच्छा रहा, छह महीने बाद फिर से उसको फंगल इन्फेक्शन हो गया। And this thing can run for many years. Okay, and, uh, the second mode of treatment, जो अपने पास जो अल्टरनेशन है उसका कि एलोपैथी में तो कोई ट्रीटमेंट नहीं है, तो in homeopathy there is very permanent relief. और यहाँ पे है तीन मेडिसिन जो कि आपको सीधी सीधी इस केस के अंदर देनी है, सीपिया, टेलूरियम एंड बेसिलिनम। सीपिया और टेलूरियम का कुछ एक स्पेसिफिक सिम्टम है, ये बोरिक के अंदर पीछे रिपर्टरी के अंदर tinea infection में लिखा है कि सीपिया जो है that is indicated in the small rings, कि whenever the ringworm is confined of the very small rings, ठीक है, छोटी छोटी जब रिंग बनती है तब हम देते हैं सीपिया, तो आपको भी देना है सीपिया। पर वो फंगल इन्फेक्शन जैसा कि मैंने एग्जांपल में आपको बताया, बड़े बड़े जिसके अंदर रिंग्स बन रहे हैं, जैसे कि टीनिया क्रूरिस के अंदर जो एक एग्जांपल बताया था कि वो बहुत बड़ा रिंग बन रहा है, कई बार रिंग जो इंग्वाइनल रीजन से इतना बड़ा रिंग बनता है कि वो एब्डोमेन तक आ जाता है। तो जो लार्ज रिंग्स बनते हैं ना, बहुत बड़े बड़े जो रिंग्स बनते हैं फंगल इन्फेक्शन में ring वॉर्म के, उसके लिए जो मेडिसिन है वो है टेलूरियम। अब वाई द बेसिलिनम? बेसिलिनम इसलिए क्योंकि भाई यहाँ पे जीवित जीवाणु का इन्फेक्शन हुआ है। ओके, जैसे कि ट्यूबरकुलर के पेशेंट को, ट्यूबरकुलोसिस वाले को हम बेसिलिनम क्यों देते हैं? क्योंकि एक जीवित बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से वो इन्फेक्टेड है। तो जितने भी ऐसे इन्फेक्शन हैं, देखो मैं ज्यादा कंफ्यूज मत होना क्योंकि बेसिलिनम अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है, पर बेसिलिनम यहाँ पे हम इसलिए देंगे क्योंकि ring वॉर्म के अंदर we are affected by a very living organism हमसे अफेक्टेड है, तो उसको हमको एक नोसोड चाहिए जो उस, उस, उस लिविंग ऑर्गेनिज्म को हमारे शरीर में जीवित रहने से रोके, वो है बेसिलिनम। तो बेसिलिनम यहाँ पे हम इंटर करेंट मेडिसिन के रूप में देंगे। अगर आपको नहीं पता इंटर करेंट मेडिसिन क्या होती है तो मेरा एक अलग से वीडियो है मेरे चैनल पे इंटर करेंट मेडिकेशन, आप उसको जाकर देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा कि बेसिलिनम का हम क्यों यूज कर रहे हैं। Otherwise we are using it as a nosode, as a intercurrent medicine, क्योंकि ये फंगल इन्फेक्शन बहुत ज्यादा जिद्दी इन्फेक्शन होते हैं, ये आसानी से नहीं एनिहिलेट होते, तो इनको इनकी जड़ों से हिलाने के लिए हमको एक इंटरकरेंट नोसोड मेडिसिन चाहिए और उसका बेसिलिनम जो है वो मेन नोसोड है ringworm के केसेस में।
तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये जो वीडियो है ये आपको पसंद आया है और आपके काम आएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जाके सब्सक्राइब करें। आपसे बहुत ही जल्द मुलाकात होती है अगले वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।